गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अभी सुबह के लगभग पाँच बज के पैंतालीस मिनट हो रहे हैं, छः अभी नहीं बजे हैं पूरी तरह से। और आजकल ठंड के कारण बिल्कुल लेट से सोकर उठती हूँ। आज तो थोड़ा सा फिर भी सवेरे उठ गई हूँ, लेकिन साढ़े छः सात इस तरह से हो जाता है। ज़्यादा तो ठंड नहीं है पटना में, लेकिन फिर भी ठंड है। तो अभी मैं गर्म पानी पहले कर लूँगी। गर्म पानी में गिलोय, नींबू और मधु डालकर पीती हूँ। ब्रश वगैरह कर लिया है। और कोई भी काम उधर स्टार्ट करने के पहले, ये तो उठ जाते हैं पाँच दस मिनट पहले, तो इनको लगता है पहले जल्दी से चाय बना दो। चाय तो क्या करती हूँ मैं मैं इंडक्शन पर चाय चढ़ा कर बिल्कुल कम कर देती हूँ, ताकि इनको मन में एकदम संतोष हो जाए कि चाय चढ़ा हुआ है। और यहाँ पर मैं अपना ड्रिंक वगैरह ले लूँगी। और रात का जो बर्तन वगैरह धोया था वो देख रहे हैं उधर साइड में रखा हुआ है। अभी आप देखिए किस तरह से फिर से मेरा फ़ैट बढ़ गया है, क्योंकि मैं अभी वॉक और एक्सरसाइज वगैरह पे नहीं जा रही हूँ, क्योंकि तबीयत मेरी जब से ख़राब हो गई तो डाइटिंग वगैरह किया था, थोड़ी तबीयत डाउन हो गई थी तो मैं डर सी गई थी। अब तो ठंड ही शुरू हो गया है, छोटा बच्चा है तो आप छोड़कर कहाँ जाइएगा, तो अभी मैं नहीं जा रही हूँ। ये रात का दूध है तो अभी फ्रिज में भी रखने का ज़रूरत नहीं है। और इतना दिन से मैं चाय बना रही हूँ, मुझे अंदाज़ा नहीं है कि कितना कप चाय बनाने में अंदाज़े से मम्मी लोग को देखती हूँ अंदाज़े से डाल देती है, लेकिन मैं कप से ही माप कर इसमें डालती हूँ कितना दूध डालना है, कितना पानी डालना है। और वो जो ग्रीन कलर का आप पॉट देख रहे हैं छोटा वाला, उसमें बाबू के लिए एक दो रोटी बचा कर मैं रात का रखती हूँ, क्योंकि रात का रोटी बच्चे को खिलाने से या आप भी अगर खाएंगे तो काफ़ी फ़ायदे होते हैं। अगर यकीन ना हो तो आप कहीं पढ़ लीजिएगा और कहिएगा तो मैं भी आपको बता दूँगी। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल कम कर दिया उसका जो है वाट इंडक्शन का, और चाय इधर चढ़ा दी। और जो दाल का फटा हुआ पन्नी है, क्योंकि अभी तो बाबू सोया हुआ है, लेकिन साढ़े सात सात बजते बजते वो उठ जाता है, तो चाय चूँकि आराम से बैठ के पीने में अच्छा लगता है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि चाय भी पी रही हूँ और सारे चाय भी चैन से नहीं पी पाती हूँ, क्योंकि जब जिस दिन इनको सवेरे जाना होता है। लेकिन आज थोड़ा सा लेट से जाएंगे तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी ले लिया है ग्लास में, और उधर तुरंत बंद किया भी नहीं गैस, और कढ़ाई चढ़ा दी है। अरहर का दाल मैं उसको भून लूँगी थोड़ा सा सरसों तेल में, काफ़ी टेस्टी बनता है दाल। और जो बचेगा वो मैं सोच रही हूँ डब्बे में रखने के लिए, लेकिन अभी मैंने कोई भी डब्बा वगैरह साफ़ नहीं किया है, तो आज ये भी मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ। और ये डब्बा वगैरह जो शेयर करना होता है, साफ़ करना होता है, ये तो हर किसी को करना होता है, आप लोगों को भी होगा। और ये आलू वाला आ गया था, तो ये बालकनी से बोल रहे थे आलू लेना है, तो आलू वाला को रोके हैं, तो ये आए थे थैला लेने के लिए। अब ये आलू ले लाने गए हैं, फिर लाएंगे, आलू लेकर आएंगे। और इधर मैं जल्दी जल्दी दाल को मैंने धो लिया और गर्म पानी भी मैंने पी लिया। और जब तक हमारा चाय होगा तब तक मैं दाल फिट करके चढ़ा ही दूँगी। दाल बन जाता है, बाबू सोकर उठता है तो पहला उसका डाइटिंग जो होता है, रात भर का पेट खाली होता है, तो आप थोड़ा सा हैवी अगर देंगे तो बच्चे अच्छे से डाइजेस्ट कर लेते हैं, हल्के फुल्के से नहीं। हालांकि किशमिश वगैरह तो पानी में फुला कर रखती हूँ, किशमिश बादाम तो वो तो देती ही हूँ, लेकिन दाल रोटी घी या फिर उसकी इच्छा के अनुसार दाल रोटी नींबू। और इधर मेरा ये चाय उबल गया, तो अब मैं इसमें चाय पत्ती डालूँगी, चीनी डालूँगी। जो फटा हुआ चाय पत्ती है थोड़ा सा मैंने डब्बे में रख लिया है, पूरा नहीं रखा है। पहले तो मैंने सोचा रख लेती हूँ, फिर याद आया कि चाय चीनी का भी डब्बा धोना है तो मैंने नहीं रखा। और यहाँ पर अदरक डाल दूँगी और मेरा स्लैब्स बिल्कुल साफ़ रहता है, आप लोग देख ही नहीं, रात में मैं साफ़ कर देती हूँ तो मैं उसी पर खुरच देती हूँ। और देखिए कितना मेहनत से मैंने कल ड्राम सेट किया था और एक सामान लेने के लिए जेंट्स लोगों की यही आदत होती है, वो पूरा अंदर तक उटक देंगे, उनको कोई मतलब नहीं है कि कैसे तुम रखी हो, क्या की हो, सब कुछ इस तरह से। सन पापड़ी भी मैं नहीं रखती हूँ फ्रिज में, क्योंकि बाबू उठ के अगर मांगने लगे तो ठंडा ठंडा अभी मैं बिल्कुल ही सबसे इन सब चीज़ों से बचाव करती हूँ। यहाँ पर मैंने दाल फिट कर दिया है और भी मेरा चाय नहीं हुआ है और मैं अब बीन्स बनाऊँगी, आलू बीन्स की सब्ज़ी, तो मैंने बीन्स भी यहाँ पर निकाल लिया है, इसको मैं बाद में काटूँगी। और जो नीचे में इस तरह से बिखर गया ड्राम वगैरह बाहर निकल गया, सबको मैं सेट कर लूँगी। और देख रही हूँ किस डब्बे में कौन सा सामान है और कौन सा डब्बा पिछले महीने मैंने साफ़ किया था, ये सब ध्यान रखना पड़ता है। क्योंकि अगर सारा काम, ये देखिए मैंने सोचा चाय पत्ती रख दूँ, फिर याद आया नहीं अभी तो मुझे डब्बा साफ़ करना है, तो फिर मैंने रख दिया उसी तरह से। तो इधर चाय भी हो गया, मैंने दाल भी फिट कर लिया है। उधर से गर्म पानी उतारा तो कढ़ाई चढ़ा दी अरहर दाल उलाने के लिए, और इधर से मैं दाल चाय उतारूँगी तो दाल चढ़ा दूँगी। अब ड्राम वगैरह मैं सेट कर लूँगी, दाल फिट करके चढ़ा दूँगी, तब तक बाबू सो के उठेगा तो फिर ब्रश वगैरह कराऊँगी तो खिलाऊँगी। अब निश्चिंत से मैं आराम से चाय पी लूँगी, उसके बाद धीरे धीरे सारा काम करूँगी। सुबह का चाय थोड़ा सा आराम से बैठकर पीने में ही अच्छा लगता है। यहाँ मैंने दाल फिट कर दिया और अब चाय पीने के बाद मैं आपसे मिलूँगी। तो जो आप लोग जो भी मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पर पसंद आए लाइक करिएगा। जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उनको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए अब शाम में आपसे मिलते हैं। और ये देखिए शाम का समय हो गया है, पवित्र रिश्ता मेरा ख़त्म हो गया है। तो पाँच बज रहा था, मैंने सोचा बाबू सोया है, थोड़ा आज लेट से सोया था, साढ़े तीन बजे के आसपास वो सोया ही था। तो मैंने सोचा अभी ये सोया रहेगा तो मैं जल्दी से डब्बा वगैरह ऊपर वगैरह सब कुछ साफ़ कर लेती हूँ। लेकिन जब मैंने थोड़ा सा डब्बा नीचे किया किया ही था, कुछ डब्बा निकाला था, तब तक ये सोकर उठ गया। तो सोकर उठता है तो थोड़ा सा एक घी रोटी नमक, बिल्कुल मैं नेचुरल, आप मेरे वीडियो में देखते होंगे मैं कभी मैगी ये वो कॉर्न फ्लेक्स वो मैं रखती हूँ अपने लिए, लेकिन बाबू को मैं ये सब बिल्कुल भी नहीं देती हूँ। तो घी रोटी नमक एक उसको देती हूँ, उसके बाद बॉर्नविटा देती हूँ। तो इससे कॉन्स्टिपेशन भी बच्चे में अगर है तो वो ठीक हो जाता है। तो इसीलिए अभी जो आपने मुझे देखा रोटी रखते हुए, तो मैं जब आटा मैंने मिलाया तो मैं एक साथ दस बारह रोटियाँ बनानी होती है तो मैंने बना ही लिया और रोटी बना के रख दी। अब बचा है सब्जी। ऊपर देखिएगा ये जो तेल रखती हूँ, तेल के डब्बे से पूरा ये कितना मेहनत से मैंने ये चुन्नी वाला पेपर चिपकाया था, ये पूरा भीग जाता है तेल के कारण। तो अब मैं तेल तीन चार दिन से नीचे ही रख रही हूँ, प्लेट वगैरह सब चीज़ पर मैंने रख के देखा लेकिन ये गिर जाता है। अब मुझे तेल का लगता है कंटर ही चेंज करना होगा। तो इसको मैंने अच्छे से झाड़ दिया और इस पर पेपर रख दिया। ये सब काम अगर सुबह करूँ तो उसमें भी लेट हो जाता है, जब समय मिलता है, जिस तरह समय मिलता है उस तरह मैं कर लेती हूँ। तो अभी तो शाम का ही समय था, इसमें मैं लगी थी।
रोटी भी अब बन ही गया है, सिर्फ सब्ज़ी बनाना है। तो अब बाबू को मैंने घी रोटी नमक अभी नहीं दिया है। सो कर सो कर उठा, थोड़ा सा वो गेम देख रहा था, मैंने रोटी बनाकर रख दिया है। अब दोबारा मांगेगा तब फिर दूँगी, अगर तुरंत नींद आया उठेगा दे दूँगी तो वो फिर खाएगा नहीं, इधर उधर फेंक देगा। अब यहाँ पर मैंने इसको हम लोग कठौत कहते हैं, इसमें गर्म पानी डाल दिया है, उसमें सर्फ डाल दिया है, क्योंकि सारे डब्बे को स्कॉच वाइट से ही साफ़ करना ज़रूरी नहीं होता है हर बार, वो मैं अभी आपको बताऊँगी। और ये बाबू च्यवनप्राश खा रहा था, खाते खाते मुझे थमा दिया तो उसको मैंने खाया च्यवनप्राश को। अच्छा हाँ, च्यवनप्राश खा रहा था इसीलिए घी रोटी नमक अभी नहीं खाया। अब क्या है, ये देखिए किस तरह से डब्बा साफ़ होता है। तो क्या एक कॉटन का कपड़ा रखा है, उसको गर्म पानी सर्फ उबाल दिया, थोड़ा सा विनेगर दे दिया उसमें, और ऊपर जो भी है रखने का आप देख रहे हैं जो मैंने रखा है, ये पंखे का डब्बा था जिसको काट कर मैंने पीछे वाले पोर्शन को ऊंचा करके अगर आप रखते हैं तो आपका किचन भी देखने है और आपको दिखते रहता है कौन सा सामान आपके पास कितना है।
देखने में अच्छा लगता है।
तो जिस डब्बे को मैंने पिछले महीने साफ़ किया था उस डब्बे को मैं इस बार साफ़ नहीं कर रही हूँ, जो अंदर में सामान है, लेकिन ऊपर से साफ़ करना होगा, नहीं तो गंदगी ज़्यादा।
ये देखिए बिल्कुल चकाचक साफ़ हो गया। गर्म पानी में इस तरह का कोई कपड़ा, अगर पुराना नाइटी है, कोई टॉवेल है, सर्फ डालकर थोड़ा सा आपको साफ़, ज़रूरी नहीं है हर महीना इसको स्कॉच वाइट से ही हम साफ़ करें, इससे प्रिंट भी ख़राब हो जाता है। और ये सब ऐसा चीज़ है जैसे इसमें मैंने मूंग रखा हुआ है, आप कुछ भी रखिए, निर्भर करता है कि आप इसको कितनी बार यूज कर रहे हैं, क्या इसमें धुआं डायरेक्ट लग रहा है, तेल वेल के आसपास है, तभी ये ज़्यादा गंदा होता है, नहीं तो ज़्यादा गंदा नहीं होता है। इसलिए मैं हर मंथ साफ़ नहीं करती हूँ, मैं ध्यान में रखती हूँ इस मंथ कौन सा डब्बा साफ़ किया, तो जो डब्बा इस मंथ साफ़ किया अगले मंथ वो नहीं करूँगी, अगले महीने वो दूसरा करूँगी। और ये देखिए इस तरह से एकदम चकाचक साफ़ रहता है।
तो इस तरह से सारा डब्बा और ढक्कन के साथ ये तो करना ही पड़ता है, हर किसी को करना पड़ता है ये काम। और और हर तीस दिन में आपका कितना डब्बा गंदा होगा, जो आप तेल वगैरह के हाथ से छूते रहते हैं वो ज़्यादा गंदा होता है। जो डेली यूज का आप उपयोग करते हैं, अभी तो चना वगैरह भी मैं फूलने नहीं डाल रही हूँ, तो उस डब्बे को, पीछे वाले डब्बे को तो ज़्यादा छूती ही नहीं हूँ, आगे वाला ही अधिक से अधिक यूज होता है। जैसे बिस्किट का हो गया, मिक्सचर का हो गया, हर तरह के दाल का हो गया, दलिया वगैरह बनाती हूँ वो तो मैंने सूजी रखा हुआ है। और इस डब्बे में जिसको हिसाब कर रही हूँ उसमें मैंने तेज़पात और लाल मिर्च रखा है। ये छोटा छोटा डब्बा जो है जिसमें मैं एक में मैंने बेसन रखा हुआ है, एक में बिस्किट है, फिर ये छोटा वाला डब्बा है, मतलब हर किसी में कुछ ना कुछ करके मैंने रखा हुआ है। और सारे डब्बे को मैं इसी तरह से साफ़ करके अभी, और इतना फास्ट मैं आपको दिखा रही हूँ, मैंने तो दस से पंद्रह दस मिनट में आपको दिखा दिया, लेकिन ये काम करने में मुझे एक से डेढ़ घंटा लगा था। और अब इसका च्यवनप्राश खाना हो गया तो मैंने हाथ धोकर आपने देखा घी रोटी नमक दे दिया। और मैं इसको औरल
और अलिफ पढ़ा भी रही हूँ after what comes after what comes before, क्योंकि हमेशा बुक और कॉपी में लिख कर ही बच्चे को नहीं पढ़ाया जाता है, कुछ मौखिक भी उसको रिमाइंड कराया जाता है। तो अभी तो स्टार्टिंग पीरियड है उसका, जूनियर केजी में पढ़ रहा है तो काफ़ी मेहनत करना पड़ता है। एक चीज़ पढ़ता है दूसरा भूल जाता है, लेकिन बहुत अच्छा है पढ़ने में। और राइटिंग शुरू से ही मैं उसके राइटिंग पर ध्यान दे रही हूँ, तो इतनी अच्छी राइटिंग होती है, किसी दिन आप लोगों को दिखाऊँगी। तो उसको मैं मौखिक पढ़ा भी रही हूँ कि जो संडे मंडे है, जनवरी फरवरी है, सारा रिप्लाई भी कर रहा है। और उसको लग भी रहा है कि मैं अकेले अकेले, वो अकेले अकेले नहीं है, मेरे साथ मेरे साथ मेरी माँ बात कर रही है। और जिस ढक्कन में आप देखेंगे किनारे में ज़्यादा गंदगी जमा हुआ है, उसको मैं छुरी से कर दे रही हूँ और सारा डब्बा इस तरह से बिल्कुल चकाचक हो जाता है। और ये डब्बा मैंने साफ़ किया, इसमें मैं अरहर का दाल रख लूँगी, जो बचेगा उसको मैं रखूँगी ड्राम में और रोज़ पहले उससे बनाकर ख़त्म करके फिर मैं इसको शुरू करूँगी। देखिए अब ऊपर कितना अच्छा देखने में लगने लगा। तो ये बस एक तीस दिन में बत्तीस दिन में ज़रूरी नहीं है कि एक तारीख को ही सब कुछ करना है, एक या दो तारीख को सामान आता है, दूसरे तीसरे दिन आप रखिए और फिर किचन का डब्बा वगैरह साफ़ करिए, तो ये सब में समय तो लगता है। और जो बर्तन रखने वाला है मेरा, उसमें तो उसके नीचे मैंने सारा मधु का डब्बा रखा हुआ है, तो उसमें सारा जो छोटा छोटा मसाला होता है, जैसे अजवाइन हो गया, जीरा हो गया, मंगरेला हो गया, और यहाँ पर मैं च्यवनप्राश और बॉर्नविटा को आगे में रख दिया, क्योंकि इन सारे डब्बों का रोज़ ज़रूरत होता है, दिन में दो बार तीन बार।
ये देखिए, ये इसी तरह का कोई कूट का डब्बा था, ये तो मेरा तो ये पार्क एवेन्यू का है, लेकिन अगर आप लोगों के पास इस तरह का कोई भी डब्बा हो कूट का तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारा बॉर्नविटा का डब्बा है और इसके पीछे मैंने क्या किया हुआ है, ये गिलोई का डब्बा है जिसको कि मैंने अंदर में डाल दिया है। इससे क्या होता है, इसके पीछे मैं जो भी डब्बा रखती हूँ तो मुझे याद रहता है कि क्या चीज़ है, ये दिखते रहता है। आप ऊपर भी देख रहे हैं मैंने पीछे का ऊंचा करके रखा हुआ है, जिससे कि पीछे का आपको दिखते रहे, कुछ ऐसा ना हो कि जो सामान आपके पास है वो आप फिर मंगवा लें। जैसे कि ये मुझे दिखते रहता है, इसमें दालचीनी रखी हुई है तो मैं दालचीनी नहीं मंगाऊंगी, तो इसीलिए जो जो चीज़ दिखते रहता है वो मैं पीछे रख देती हूँ। जैसे कि ये साबूदाना, तो साबूदाना तो ज़रूरी था ही क्योंकि व्रत है तो उसमें तो मंगाना ही होता है। पीछे मैंने इसको रखा हुआ था, फिर भी मेरे माइंड से ये साबूदाना निकल गया और मैंने क्या किया था, इस फ्राइडे को एक नया साबूदाना फिर से फाड़ लिया था। तो इसीलिए ये पीछे ऊंचा करके रखने का एक ये ट्रिक होता है, हमें दिखते रहता है हमारे पास भी फटा हुआ क्या सामान है, कितना लोग डिब्बा खरीदेगा। इसीलिए ये सब ट्रिक गृहिणी के बहुत काम आने वाला सब होता है। अब मैंने सारा साबूदाना इसमें रख लिया, अब मुझे ये दिखता रहेगा कि हाँ साबूदाना अभी फटा हुआ है, इसीलिए नया नहीं फाड़ना है। ये है दालचीनी, इसको भी मैं पोंछ लेती हूँ। यह है ग्रीन टी जो कि अभी मैंने पीना बंद कर दिया है।
ये रिफाइन, इसमें नमक का मैं कुछ भी नहीं रखती हूँ क्योंकि साबूदाना वगैरह रखा है जो कि व्रत में यूज करती हूँ, तो इसीलिए मैंने इसमें नमक का कुछ भी नहीं रखा है। ये भी खाली है, इसमें कुछ रखूँगी। अंदर से पूरा साफ़ है क्योंकि जब कोई भी डब्बा खाली होता है बीच बीच में मैं उसको साफ़ कर करके रखते जाती हूँ ताकि एक बार इकट्ठा ना हो जाए। ये दलिया है जो कि रोज़ यूज में आता है। शायद सुलोचना ने मुझसे पूछा था कि कैसे दलिया बनाती हैं, ये भी मैं शेयर करूँगी। मैं बाबू के लिए रोज़ बनाती हूँ इस तरह से। इसको मैं इधर ही थोड़ा हटा कर रखने वाली हूँ, इधर से भी, इधर से भी। इधर तो सारा व्रत का रहता है, इधर kitchen का हो गया। अब छोटा मोटा चीज़, ये तो बादाम का डब्बा है जो कि उधर रखा है।
और ये हल्दी और लाल मिर्च पाउडर का डब्बा है, इस सबको भी मैं, लाल मिर्च अभी उसमें है तो उसी में मैं रहने देती हूँ। डेली यूज के लिए आप इधर देख रहे होंगे छोटा छोटा जो शीशा का बॉटल है उसमें मैं रखती हूँ और उसके ढक्कन में पेपर डाल देती हूँ ताकि वो टाइट रहे। तो यहाँ पर चार पाँच बोतल आपको दिख रहा होगा। तो ये आपका आमचूर हो गया, लाल मिर्च हो गया, कश्मीरी मिर्च हो गया, हर तरह का मसाला, छोले मसाला, राजमा मसाला और छोटा छोटा जो बॉटल है उसमें जीरा, मरीच, लौंग ये सब रखती हूँ। इधर गिलोई, आंवला जूस सब हो गया। और ये
मेरी मुल्तानी मिट्टी जो आप लोगों के साथ शेयर किया था, ये क्लचर वगैरह मैं kitchen में भी काम करने के दौरान फेस पर कर लेती हूँ, तो यहाँ ये सब रखती हूँ। ये सब देखिए kitchen में ही रहेगा सारा चीज़। ये देखिए, ये देखिए।
इसमें मैंने माचिस रखा हुआ है एक डब्बा में सारा माचिस, क्योंकि माचिस अगर पूजा के लिए खोलती हूँ तो सारा इधर उधर बाबू कर देता है। वो जो राउंड जैसा डब्बा देखा उसमें मैं रखती हूँ सूखा आटा जो रोटी बनाने के लिए डेली यूज होता है। गाँव में तो मम्मी चाची लोग को देखती हूँ, सास को भी देखती हूँ कि वो रखती नहीं है, कुत्ता उत्ता के लिए बना देती हैं रोज़ रोज़, जिसको हम लोग परथन कहते हैं। लेकिन हम लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं, रोज़ रोज़ इतना महंगा आटा और यहाँ कहाँ कुत्ता और गाय ढूँढने जाएंगे। यहाँ पर अब इधर इस साइड में आ गई हूँ, उधर का सारा कंप्लीट हो गया। अब ये जो व्रत का सब कुछ रहता है, जैसे चूड़ा है, चीनी है, उस डब्बे में मैंने ब्लू वाले डब्बे में गुड़ रख दिया, तो आधा मैंने उधर किया। kitchen मेरा काफ़ी लंबा है, आप लोग देख ही रहे हैं। आधा उधर कंप्लीट कर दिया और आधा इधर झाड़ू देकर मैं साफ़ कर लूँगी। जो डब्बा साफ़ करना है, जैसे कि मखाना का डब्बा, ये सब साफ़ मुझे करना है, बादाम का डब्बा, तो वो सब मैं साफ़ कर लूँगी। और जो साफ़ किया हुआ ये छोटा वाला जो एक में गुड़ रखा, एक में जीरा रखा है, एक छोटा वाला घी का बॉटल पहले से था तो। और इधर जितना मैं ये ब्लू वाले पर रख रही हूँ, इसमें ड्राई फ्रूट्स रखूँगी। एक ब्लू वाला नीचे है जिसमें कि मसाला रखा रहता है। और इस तरह से मैंने ऊपर सारा कंप्लीट कर दिया है। जो जो धोने का डब्बा है उसको मैंने नीचे रख दिया है और इस तरह से मैंने kitchen साफ़ कर दिया है। तो ये हर किसी को एक महीने में एक बार करना ही पड़ता है, बस करने का तरीका अलग-अलग होता है।
चूँकि हर तरह का काम करना होता है तो एक ही काम में अगर मैं समय लगा दूँगी एक एक चीज़ को हर मंथ साफ़ करूँगी तो परेशान हो जाऊँगी, बीमार हो जाऊँगी, इसलिए तरीके से जो गंदा है वो करना है, जो नहीं है गंदा वो नहीं करना है। और जो डब्बा मैंने नीचे रखा था, हल्दी, नमक, मसाला, इन सब का गर्म पानी में मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर दिया, मखाना का डब्बा साफ़ कर दिया। और अभी जो वक्त हो गया है, रात का खाना पीना सब कुछ हो गया है तो हम लोगों ने भी अपने ग्लास में दूध ले लिया है। ये थोड़ा सा शुद्ध घी बचा है जो रोटी में लगाकर बचा था, कुछ सब्ज़ी और रोटियाँ बची थी उधर रख दिया, सारा बर्तन वगैरह धो दिया है। यानी खाना पीना होने के बाद मैं आपको अपना किचन दिखा रही हूँ। यहाँ पर मैंने पानी रख दिया है जो कि रात में प्यास बहुत लगती है, और ऊपर इस तरह से सारा चीज़ जो सामान पहले से था जो थोड़ा थोड़ा रखना था वो भी रख दिया। और अब मैंने उस लाइट को बंद कर दिया है, जो रिंग लाइट था वो काफ़ी काम का है। और इस तरह से सारे किचन को मैंने रेडी कर दिया है। तो उम्मीद करती हूँ आप लोग काफ़ी इंजॉय किए होंगे मेरे इस वीडियो से। तो वीडियो पसंद आए लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा, अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा। तो मिलती हूँ अब मैं आपसे अपने अगले ब्लॉग में एक अच्छे से ब्लॉग को लेकर। बने रहिए इस चैनल के साथ। Bye bye dear, love you all.